यह है कि जब आप किसी बात की गहराई में जाते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं, तब वास्तविक सत्य निकलकर बाहर आता है। जब तक हमको ये नहीं पता था कि समुद्र के पानी से भाप बनकर और फिर वो ऊपर जाता है, बादल बनता है और वहीं से बरसात होती है, तब तक इस बरसात को भी हम टपका देवता या फिर तरह तरह के देवताओं के नाम से पूजा करते रहे होंगे निश्चित रूप से, और करते भी थे, क्योंकि आदि मानव को जब ये मालूम नहीं था कि ये सारी चीज़ें वैज्ञानिक तौर पर होती है, ऐसा कोई वैज्ञानिक तरीका है, ये साइंस है, जब तक किसी को पता नहीं था तब तक लोग इसकी पूजा करते थे, क्योंकि डरते थे इससे, और डर कर की जाने वाली पूजा को लोगों ने श्रद्धा का नाम दे दिया। अब आप अगर किसी मंदिर में जाते हैं, किसी भी धर्म धार्मिक स्थल पर जाते हैं, तो वहाँ जाकर आप देखते होंगे कि जो दान पेटी होती है वहाँ पे ताला लगा हुआ होता है, और ताला जो है वो किसी भगवान ने तो नहीं बनाया, वो तो विज्ञान से ही बनता है। और अगर वहाँ पर कभी चोरी हो जाती है तो स्वाभाविक है कि सीसीटीवी के माध्यम से ही चोरों को ढूंढा जाता है। आज की एक नई टेक्निक जो है, नई तकनीक जो है, और इसका जो आविष्कार है वो अभी हुआ है। अब ये कई लोग कहने लगे कि भाई इसका आविष्कार तो बहुत पहले कर दिया गया था, कंप्यूटर का आविष्कार तब हो गया था, बहुत पहले कर दिया गया था, हवाई जहाज है या ये तमाम जो उपकरण है इसका बहुत पहले किसी ने आविष्कार कर दिया था। कहने को कुछ भी कहा जा सकता है, लेकिन इसका वैज्ञानिक तथ्य सबूत आपके पास है नहीं। अगर आप कहते हैं कि हमारी किताबों में जो पौराणिक किताबें हैं वहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपने उसका इस्तेमाल करके क्यों नहीं किया, आप क्यों यहाँ वहाँ भटकते रहे? तो मसला यह है कि भले ही हम अपने अंधविश्वास को, अपनी इस जाहिलियत को छुपाने के लिए तरह तरह के मनगढ़ंत कहानियां सुनाने लगे और उस लगातार सुनाते सुनाते वो एक परंपरा चूंकि बन जाती है, और परंपरा बनने के बाद लोगों को लगने लगता है कि यही सच है, और जब इसको लोग सच मानने लगते हैं तो उसको आप उस तरह से स्थापित करने की कोशिश करते हैं। जबकि भगवान का प्रवचन भी है, जो बाबा प्रवचन सुना रहा होता है वो भी किसी माइक के माध्यम से सुना रहा होता है, और वो भी माइक चलता है इलेक्ट्रॉनिक तमाम चीज़ों के माध्यम से, और मिक्सर के थ्रू उस आवाज़ को खूबसूरत बनाया जाता है, उसमें उसमें संगीत मिक्स किया जाता है, और तब कहीं जाके दर्शकों पर, श्रोताओं पर वो प्रभाव उत्पन्न करता है। तो ये जो प्रभाव उत्पन्न किया जाता है ये विज्ञान के तरीके से। अब प्रभाव उत्पन्न करने की जहां तक बात है तो मेरे पीछे आप ये हरा पर्दा देख रहे हैं, इस हरे पर्दे को, को वैज्ञानिक प्रभाव से यहाँ पे तरह तरह के दृश्य हम उभार सकते हैं। ये स्टूडियो है, इस वक्त मैं स्टूडियो में बैठकर आपसे बात कर रहा हूँ, ऑफलाइन बात कर रहा हूँ, इसलिए जो है आपको ऐसा लग रहा है कि ये तमाम जो चीज़ें हैं यहाँ पे लगी हुई आपको नज़र आ रही हैं, वरना ये सारी चीज़ें आपको नज़र नहीं आती। तब आपको लगता है जो एंकर है उसको सब कुछ याद है, जबकि ये जो टेलीप्रॉम्प्टर है पीछे, इस वक्त हालांकि मैं टेलीप्रॉम्प्टर का उपयोग नहीं कर रहा हूं, लेकिन ये जो टेलीप्रॉम्प्टर आपको नजर आ रहा है इसी को, इसी में तमाम वो चीज़ें आती है जिसे पढ़कर एंकर आपको सारी चीज़ें बताता है। उसके पीछे कैमरा लगा होता है, लोगों को लगता है कि उसको सब कुछ याद है, वो बहुत नॉलेज वाला व्यक्ति है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। दरअसल ये सब कुछ विज्ञान के सहायता से आप तक बात पहुंचाने का एक तरीका होता है। तो भले ही हम ये कहते रहें कि हमने बहुत कुछ पहले ही सारा कुछ हमने कर लिया था, लेकिन ये बात उतनी तर्क संगत नहीं लगती, क्योंकि तथागत गौतम बुद्ध ने भी कहा था कि किसी बात को सिर्फ इसलिए मत मान लो क्योंकि वो परंपरा से चली आ रही है, किसी बात को इसलिए मत मानो क्योंकि वो किसी बड़ी पुस्तक या फिर ऐसी जो धार्मिक पुस्तक या फिर पवित्र पुस्तक जिसे आप कहते हैं उसमें लिखी हुई है या फिर किसी बड़े व्यक्ति ने कह रखी है, तो इसलिए मानो कि ताकि वो आपके तर्क पर, आपकी कसौटी पर वो सही उतरे और तमाम चीज़ों से उसका प्रयोग करके, तमाम चीज़ों का संशोधन करके और उसकी खोज करके आप उसमें उसको बात को मानो, तब कहीं जाकर उस चीज़ को समझो। तो बात यह है कि जब आप किसी बात की गहराई में जाते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं, तब वास्तविक सत्य निकलकर बाहर आता है। कुछ ऐसी ही बातें आजकल सोशल मीडिया का उपयोग करके, देखिए बात ये होती है कि कहते हैं कि वो बहुत ताकतवर किसी शक्त, सर्वशक्तिमान की हम बात बताते हैं, लेकिन उपयोग करते हैं विज्ञान का। विज्ञान का उपयोग करके किसी सर्वशक्तिमान को वहाँ पे स्थापित करने की कोशिश करते हैं। और ऐसा ही सोशल मीडिया का उपयोग करके कुछ लोग ये स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत पहले कंप्यूटर का आविष्कार किसी ने कर लिया था। इन दिनों प्राचीन मूर्ति की एक फोटो वायरल हो रही है। इस फोटो से दावा किया जा रहा है कि भारत में 1400 साल पहले पल्लव नाम के राजा के शासनकाल में कंप्यूटर बना लिया गया था। दरअसल ये मूर्ति बिजली के तार से जुड़े कंप्यूटर के सामने बैठे व्यक्ति की है। अंधभक्तों की आईटी सेल के पेड अनपेड वर्कर्स इसको खूब शेयर कर रहे हैं और लिख रहे हैं कि देखो उस समय भारत के औद्योगिक क्षेत्र ने कितनी प्रगति कर ली थी जब बिजली का आविष्कार भी नहीं हुआ था। तो ऑल्ट न्यूज ने भी इस वायरल तस्वीर को भी गूगल रिवर्स इमेज पर सर्च किया तो ये क्या, इसमें तो मैक्सिकन कलाकार राउल क्रूज के आर्ट सेक्शन का प्रोफाइल मिला है, जिसमें दिखा कि ये वायरल तस्वीर उसके ओरिजिनल आर्ट वर्क की लिस्ट में से एक है। मेमोरी ऑफ द फ्यूचर नाम की यह कलाकृति चार साल पहले पोस्ट की गई थी। कलाकार राउल क्रूज को आर्ट सेक्शन पर उसके अबाउट पेज में एक स्वतंत्र चित्रकार, बेहतरीन कलाकार बताया गया है। इस पेज के अनुसार राउल क्रूज का यह काम फैंटास्टिक आर्ट की शैली में आता है। मेसो अमेरिकन कला ने एक भविष्यवादी सौंदर्य और विज्ञानवाद के साथ संयुक्त रूप से भूतकाल और वर्तमान को भविष्य के साथ जोड़ते हुए उनके काम को प्रभावित किया है। वायरल हो रही इस कलाकृति में यह विशेष रूप से स्पष्ट है। इसके अलावा ऑल्ट न्यूज ने यह भी पाया कि इस कलाकृति का उपयोग एक पुस्तक के कवर आर्ट के रूप में भी किया गया था, जिसका नाम है Cosmos Latinos an anthology of science fiction from Latin America and Spain. और इस कवर डिजाइन के लिए राउल क्रूज को क्रेडिट भी दिया गया था।
तो कुल मिलाकर कंप्यूटर के सामने बैठे एक व्यक्ति की तस्वीर इस झूठ के साथ वायरल कर दी गई कि ये प्राचीन तस्वीर है और साथ ही इसमें झूठा दावा भी कर दिया गया कि मूर्ति 1400 साल पहले भारत में एक पल्लव राजा के शासनकाल के दौरान बनाई गई थी। दरअसल इस कलाकृति को कलाकार राउल क्रूज ने बनाया था और हाल ही में इस वायरल तस्वीर को उन्होंने 2018 में इंटरनेट पर अपलोड किया था। क्योंकि लोग अपने पाखंड के धंधे को चलाने के लिए इस तरह के तमाम मनगढ़ंत चीज़ें जो है वो चमत्कार के तौर तरीके से आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन विज्ञान है जो सबका खुलासा कर देता है, सबका पर्दाफाश कर देता है। और फिर भी आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अकर्मण्य हैं, एक तरह से हम उसे आलसी कह सकते हैं, एक तरह से ऐसे लोग जो शॉर्टकट से बहुत कुछ कमा लेना चाहते हैं, बिना काम किए चाहते हैं कि वो सारी चीज़ें जो है वो पालें और इसी चक्कर में गड़े हुए धन के पीछे भागते हैं, तो कहीं पर जो है वो किसी जादूगर के या किसी तांत्रिक के चक्कर में आ जाते हैं और सब कुछ पा लेना चाहते हैं। और इसी वजह से बहुत सारी बलियाँ या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, अपने नज़दीकी व्यक्ति की भी लोग बलि दे देते हैं। ऐसी खतरनाक जो चीज़ें होती हैं, इन लोगों के प्रभाव में आकर लोग शॉर्टकट जो आ, काम धंधा नहीं करना चाहते, जो लोग मेहनत नहीं करना चाहते, जो लोग शॉर्टकट से पैसा कमाना चाहते हैं, शॉर्टकट से धन्य हर कुछ पा लेना चाहते हैं, ऐसे लोग ऐसे लोगों के चंगुल में फंस जाते हैं। तो आज के विज्ञान दिवस पर हम सिर्फ इतना ही कहना चाहते हैं कि आ, किसी भी धार्मिक स्थल पर अगर वहाँ जो मौजूद सर्वशक्तिमान जो जिसे आप मानते हैं उसने अगर खुद के लिए रोशनी उत्पन्न कर ली होती, दिया जलाने की अगर उसमें शक्ति होती, बल्ब जला लिया होता या अपने कमरे को रोशन कर लिया होता, तो हम मानते आज भी उस जगह के जो दान पेटी जहाँ पे पैसा रखा होता है या कोई भी कीमती वस्तु होती है उसे ताला लगाना पड़ता है और अगर उसे किसी ने चुरा लिया तो चोरों का पता लगाने के लिए सीसीटीवी की मदद लेनी पड़ती है। तो ये स्थिति अगर है तो आप इसे विज्ञान या फिर किसी धर्म के जो सर्वशक्तिमान को आप बड़ा या छोटा मानने की बात नहीं है, लेकिन इसमें आप ज़रूर थोड़ा सा इसे अपनी तर्क का, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए थोड़ा सा विश्लेषण ज़रूर करें।